भोजपुरी इंडस्ट्री की एक सिंगर हैं जो अपने आप को भोजपुरी इंडस्ट्री की शेर कहती हैं। किसी भी मीडिया पर्सन से बातचीत करती हैं तो अपने आप को भोजपुरी इंडस्ट्री की शेर बताती हैं और कहती हैं कि मेरी माँ ने शेर पैदा किया था। अब आपको भी लग रहा होगा कि भोजपुरी इंडस्ट्री में पवन सिंह के बाद अब नया शेर कौन आ गया। तो आपको बता दें कि भोजपुरी इंडस्ट्री में खुद को शेर बताने वाली सिंगर का नाम है तान्या झा। तान्या झा भोजपुरी इंडस्ट्री की वो सिंगर है जो हमेशा अपने गानों की वजह से विवाद में बनी रहती हैं। कभी अपने गानों की वजह से विवाद में बनी रहती हैं तो कभी अपनी निडरता और बेबाकी की वजह से सुर्खियां बटोरती रहती हैं। लेकिन तान्या झा एक बार फिर से विवादों के बीच घिरी हुई नजर आ रही हैं। जमकर ट्रोल की जा रही हैं, लोग तान्या झा को गाली दे रहे हैं, तान्या के लिए अभद्र भाषा का प्रयोग कर रहे हैं, लाइव आकर तान्या को खुला चैलेंज कर रहे हैं। वहीं कुछ लोग तान्या को आमने सामने बैठाकर फरियाने की बात कर रहे हैं। कई लोगों का तान्या से तो ऐसा छत्तीस का आंकड़ा है कि तान्या को लोग कई बार वर्जिनिटी टेस्ट कराकर अपना साफ सुथरे चरित्र का प्रमाण पत्र देने की बात कह जाते हैं। बहुत सारे लोग तान्या को बेशरम बताते हैं तो कुछ लोग निर्लज और बेहिया तक कह जाते हैं। यही सब कारण है कि पवन खेसारी का विवाद एक बार शांत भी पड़ जाए, लेकिन तान्या झा का विवाद कभी शांत होने का नाम ही नहीं लेता है। या फिर यूं कह ले कि तान्या कभी शांत पड़ भी जाती हैं तो इनके मुंह में उंगली करके जबरदस्ती बुलवाया जाता है, ये जानते हुए कि तान्या जब भी अपना मुंह खोलेंगी तो बकवास ही करेंगी। अब इतना कुछ सुनकर आपको भी लग रहा होगा कि तान्या झा ऐसा क्या करती हैं कि लोग इनको ट्रोल करते हैं, इनको गालियां देते हैं। अब ये सवाल उठता है कि भोजपुरी इंडस्ट्री में तान्या झा के अलावा भी कई लेडी सिंगर्स हैं, लेकिन सबसे ज्यादा गाली तान्या झा को ही क्यों मिलती है? सबसे ज्यादा ट्रोल तान्या ही क्यों की जाती है? जबकि गाना तो अंतरा सिंह प्रियंका, Shilpi राज, शिवानी सिंह, प्रियंका सिंह भी गाती हैं। तो ये जानने के लिए पहले आपको तान्या झा का एक गाना सुनाते हैं, फिर हम आगे की बातचीत करेंगे। तान्या झा दो हफ्ते पहले एक गाना गाती हैं, जिस गाने का लाइन है, जाने कौन धंधा ई धैले बा, लागता कि पहिला बेरी कैले बा, रोज सेजिया पर सुतल हमर काल कैले बा, राती भर भतार बुरा हाल कैले बा, अंगूरी के ढेर इस्तेमाल कैले बा। अब आपको भी उस सवाल का जवाब मिल गया होगा कि तान्या झा को ही आखिर इतनी गाली क्यों पड़ती है। हालांकि तान्या झा हर बार इस बात का दावा करती हैं कि हम चोली ढोड़ी जोबन साया छोड़कर ही कोई गाना गाते हैं, कम से कम हम खेसारी लाल यादव की तरह चूसा ता चाटा ता काटा ता नहीं गाते हैं ना। इसी क्रम में तान्या का एक और गाना सुन लेते हैं, फिर वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो तान्या एक बार गाती हैं कि ढोड़ी बढ़िया से चाटा ये यार भतार हमर मऊगा बा। इसी के साथ वीडियो में आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं Jhamajham Bhojpuri. अभी हाल ही में भोजपुरी इंडस्ट्री में एक विवाद बहुत जोर पकड़ा था। ये विवाद तब शुरू हुआ था जब खेसारी लाल यादव की बेटी के नाम पर भोजपुरी इंडस्ट्री का एक गायक पंकज सिंह खेसारी की बेटी कृति का फोटो लगाकर गाना गाया था। उसके बाद खेसारी लाल यादव लाइव आते हैं और रोने लगते हैं और कहते हैं कि अब जब आप सब मेरी बेटी पर ऐसे ऐसे गाना गाइएगा तो हम अपनी बेटी से नजर कैसे मिलाएंगे।
इसके बाद खेसारी लाल यादव के समर्थन में भोजपुरी के तमाम बड़े कलाकार भी आ जाते हैं। नेहा सिंह राठौर जैसी लोक गायिका भी इस बात का विरोध करती हैं कि किसी के बेटी के नाम पर कोई भी गाना गाने का अधिकार किसी भी गायक या कलाकार को नहीं है। ये विवाद काफी दिन तक चला था और जैसे तैसे अब जाकर शांत ही हुआ था कि इस आग रूपी विवाद में घी डालने का काम करती हैं तान्या झा और अपने इस गाने की वजह से एक बार फिर विवादों में घिर जाती हैं। तान्या का इस बार विवाद में घिरने का कारण ना अश्लीलता है और ना ही उनका बेबाक बेखौफ अंदाज, बल्कि तान्या झा ने एक गाना गाया है और इस गाने में तान्या भोजपुरी इंडस्ट्री की तमाम लेडी सिंगर का नाम लेकर गाना गाई हैं, जिसकी वजह से तान्या को एक बार फिर से जमकर ट्रोल किया जा रहा है, गाली दिया जा रहा है और तान्या एक बार फिर लोगों के निशाने पर आ गई हैं। तो आइए तान्या झा का पहले गाना सुन लेते हैं। तो तान्या का ये गाना Tanya Jha hit YouTube channel की ओर से आज ही आया है और इस गाने में प्रेम दिलवाला गाते हैं कि करता पब्लिक की है डिमांड सिंगर बोलावा जवन होखे बरान, सब ओकरे करत इंतजार है। तो इस गाने में तान्या झा कहती हैं कि नेहवा भी तैयार है, Anupma भी तैयार है, गावे के डरे Shilpi राज कहे लिखी बुखार है, अरे विजय चौहान के बिना स्टेज पर आने को तैयार है। देख लीजिए आप लोग भी कि कैसे तान्या झा दूसरों को गाली देकर जबरदस्ती विवाद खड़ा कर रही हैं। जानबूझकर तान्या Anupma सिंह को गाली देंगी, सिंगर Shilpi राज को जूता से मारने का बात बोलेंगी और बकवास करेंगी। अभी तान्या कुछ दिन पहले ही अपने निजी इंटरव्यू में टुनटुन यादव को जमकर गरिया रही थी और माँ सरस्वती की कसम खाकर कह रही थी कि मुझे अब अंदर से ऐसी स्ट्रांग फीलिंग आती है कि भोजपुरी का अस्तित्व अब कुछ दिन में समाप्त हो जाएगा। जिसको देखिए वही किसी की माई बेटी बहन के नाम पर गाना गा दे रहा है और खुद को हिट कर रहा है। और आज ही तान्या झा के चैनल की ओर से गाना आया है जिसमें भोजपुरी इंडस्ट्री की तमाम लेडी सिंगर का नाम लिया गया है, जिसमें सिंगर Shilpi राज का नाम विजय चौहान के साथ जोड़ा गया है। वहीं गाने में अंतरा सिंह प्रियंका, Anupma यादव, शिवानी सिंह, नेहा राज को भी नहीं छोड़ा गया है। बाकी तान्या झा के इस नए गाने के बारे में आपको क्या कहना है आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही और मिलते हैं ऐसे ही किसी नए वीडियो के साथ। तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।